हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ S P Singh. Smarter EveryDay में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम फिर एक नए वीडियो के साथ आपके साथ हैं और यह वीडियो जो साइंस का है, फिजिकल साइंस, तो बीएड बीटीसी के स्टूडेंट्स बहुत ध्यानपूर्वक वीडियो को देखें। इसका जो विषय है वो विज्ञान है और उपविषय भौतिक विज्ञान है, जिसका टॉपिक है तरंग व तरंग के प्रकार। तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कानपुर यूनिवर्सिटी से संबंधित बीएड बीटीसी से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए लेसन प्लान, माइक्रो टीचिंग और असाइनमेंट, इनके लिए किसी भी जानकारी के लिए वीडियो को सॉरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you. तो देखिए पाठ्य योजना चार, दिनांक, जिस ये आप जो देख पा रहे हैं सामने, ये हमारी ब्लैक बोर्ड एंट्री होती है। ठीक, ये कॉलम हमारा ब्लैक बोर्ड एंट्री का होता है। दिनांक डालेंगे, कक्षा डालेंगे, किस क्लास में हम पढ़ा रहे हैं, विषय हमारा विज्ञान है, उपविषय भौतिक विज्ञान है, प्रकरण तरंग व तरंग के प्रकार, चक्र कौन सा पीरियड है, अवधि उस पीरियड का टाइम क्या है, थर्टी फाइव मिनट्स। देखिए इसके बाद जो भी टॉपिक हम पढ़ाने जा रहे हैं उसके कुछ उद्देश्य होते हैं, सामान्य और विशिष्ट। सामान्य उद्देश्य विषय से संबंधित होते हैं और विशिष्ट उद्देश्य हमारे टॉपिक से संबंधित होते हैं। तो चलिए पहले हम सामान्य उद्देश्य की बात करते हैं। आपके सामने सामान्य उद्देश्य हैं। देखिए, छात्रों को दैनिक जीवन में भौतिक विज्ञान के महत्व का ज्ञान कराना, छात्रों को भौतिक विज्ञान से संबंधित विभिन्न आधारभूत अवधारणाओं एवं सिद्धांतों का ज्ञान कराना, मानव कल्याण के लिए उपयोगी भौतिक विज्ञान के योगदान को छात्रों से परिचित कराना, छात्रों को भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में वैज्ञानिकों के योगदान का ज्ञान कराना, छात्रों में भौतिक विज्ञान के प्रति रुचि उत्पन्न करना। ये थे हमारे सामान्य उद्देश्य। अब हम बात करेंगे विशिष्ट उद्देश्य की। देखिए हमारे सामने विशिष्ट उद्देश्य हैं, तो विशिष्ट उद्देश्य की बात करते हैं। सबसे पहले हेडिंग ज्ञान। ज्ञान के अंतर्गत दो पॉइंट लिखे हुए हैं। छात्र तरंग व उसके प्रकारों का प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। छात्र तरंग व उसके प्रकारों का प्रत्याभिमान कर सकेंगे। फिर है बोध। बोध के अंतर्गत भी दो पॉइंट हैं। छात्र विभिन्न प्रकार की तरंग में विभेद कर सकेंगे। छात्र तरंग व उसके प्रकार के उदाहरण प्रस्तुत कर सकेंगे। फिर इसके बाद आता है अनुप्रयोग। छात्र तरंग व उसके प्रकार को विश्लेषित कर सकेंगे। छात्र तरंग व उसके प्रकार के सामान्य निष्कर्ष निकाल सकेंगे।
फिर अनुप्रयोग के बाद है नेक्स्ट कौशल। छात्र तरंग व उसके प्रकार का निरूपण कर सकेंगे। छात्र तरंग व उसके प्रकार का सूक्ष्म निरीक्षण कर सकेंगे। रुचि। छात्र तरंग के अध्ययन में रुचि लेंगे। छात्र तरंग व उसके प्रकार की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। ये थे हमारे विशिष्ट उद्देश्य। अब हम बात करेंगे सहायक सामग्री की। सहायक सामग्री, चौक, डस्टर, लपेट श्यामपट्ट, चार्ट आदि। पूर्व ज्ञान, छात्र तरंग के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। और अब इसके बाद हम बात करेंगे प्रस्तावना प्रश्न की। फ्रेंड्स, अब आपके सामने है प्रस्तावना प्रश्न। इसमें हम दो कॉलम बनाएँगे, छात्राध्यापक क्रियाएँ और छात्र अनुक्रियाएँ। छात्राध्यापक क्रियाएँ, हम अपने चारों तरफ़ क्या-क्या देखते हैं? छात्र आसानी से उत्तर दे सकते हैं कि हम अपने चारों तरफ़ नदी, तालाब, घर, खेत, पेड़ आदि चीजें देखते हैं। नदी या तालाब से हमें क्या प्राप्त होता है? नदी तालाब से हमें जल प्राप्त होता है। तालाब में पत्थर डालने पर जल में क्या होता है? तो छात्र आसानी से उत्तर दे सकते हैं कि नदी में पत्थर डालने पर जल में लहरें यानी कि तरंगें उत्पन्न होती हैं। अब हम क्वेश्चन यहीं से फिर पुटअप कर लेंगे, लहरों या तरंगों के बारे में आप क्या जानते हो? तो ये बच्चों के लिए समस्यात्मक प्रश्न होगा, बच्चे इसका आंसर नहीं दे सकते हैं। यहीं से हमारा उद्देश्य कथन निकल करके आता है। देखिए, उद्देश्य कथन, छात्रों आज हम लोग प्रस्तुत पाठ में तरंग व उसके प्रकारों का अध्ययन करेंगे। ठीक, तो यहाँ तक हमारा स्टार्टिंग का जो भी एक्टिविटीज थी कंप्लीट हो गई। अब हम आगे बात करेंगे शिक्षण बिंदु की। पहला शिक्षण बिंदु देखिए, अब हम यहाँ से कैसे जो है इसका फॉर्मेट बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच कॉलम बनाने हैं। पहले में लिखेंगे शिक्षण बिंदु, फिर छात्राध्यापक क्रियाएँ, छात्र अनुक्रियाएँ, शिक्षण विधि और श्यामपट्ट कार्य। ठीक, अब क्या करेंगे हम यहाँ पे शिक्षण बिंदु, अब हम तरंग पढ़ाने जा रहे हैं। तो तरंग पढ़ाने से पहले हम बच्चों से कुछ विकासात्मक प्रश्न पूछ लेंगे। तो जैसे बच्चों से पूछा हमने कि पानी में पत्थर डालने पर क्या होता है, बच्चे आसानी से बता सकते हैं कि लहरें यानी कि तरंगें उत्पन्न होती हैं। तरंग किसे कहते हैं, बच्चे निरुत्तर हो जाएँगे, इसका आंसर नहीं दे सकते। यहाँ पर हम प्रश्न पूछ रहे हैं तो हमारी शिक्षण विधि प्रश्नोत्तर विधि हो जाएगी। ठीक, अब हम इसका स्पष्टीकरण देंगे, इसको एक्सप्लेन करेंगे। तरंग किसी भौतिक माध्यम में उत्पन्न वह विक्षोभ है जो अपना स्वरूप बिना बदले माध्यम में एक निश्चित चाल से आगे बढ़ता है। तरंग दो प्रकार की होती हैं।
यदि हम रस्सी का एक सिरा किसी हुक से बाँध दें तथा दूसरा सिरा हाथ से पकड़कर ऊपर नीचे हिलाएँ तो रस्सी में एक प्रकार का विक्षोभ उत्पन्न हो जाता है, इसे तरंग कहते हैं। ठीक, अब यहाँ पे देखिए, हम एक्सप्लेन कर रहे हैं तो लिखेंगे विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनते हैं। ठीक, व्याख्या दे रहे हैं तो यहाँ पे लिखेंगे व्याख्यान विधि और श्यामपट्ट कार्य जो ऊपर कॉलम बना हुआ है इसमें लिखेंगे, देखिए श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे तरंग किसी माध्यम में उत्पन्न विक्षोभ है जो अपना स्वरूप बिना बदले एक निश्चित चाल से आगे बढ़ता है। ठीक है, तो यहाँ पे व्याख्यान विधि लिखेंगे क्योंकि व्याख्या कर रहे हैं। तो यहाँ तक कंप्लीट हुआ, आगे चलते हैं। अब सेकंड शिक्षण बिंदु, दूसरा शिक्षण बिंदु है तरंग के प्रकार। ठीक, फिर वही पूरा फॉर्मेट, शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापक क्रियाएँ, छात्र क्रिया, शिक्षण विधि और श्यामपट्ट सारांश। ठीक, ये कॉलम बनाने हैं पाँच। अब हम यहाँ से बात करेंगे, पहले हम विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे, तरंग कितने प्रकार की होती है। अभी हम जो पहला शिक्षण बिंदु पढ़ाए हैं उसमें हमने बताया है कि तरंग दो प्रकार की होती हैं, तो बच्चे बता देंगे तुरंत। फिर हम पूछेंगे तरंग के दो प्रकार कौन कौन से हैं, बच्चे नहीं बता सकते। हम प्रश्न पूछ रहे हैं तो लिखेंगे प्रश्नोत्तर विधि। अब इसका स्पष्टीकरण देंगे। तरंग के दो प्रकार निम्न हैं, अनुप्रस्थ तरंग और अनुदैर्ध्य तरंग। यहाँ पे हम व्याख्या कर रहे हैं तो छात्र ध्यानपूर्वक सुनते सुनते हैं, ऐसा हम लिखेंगे। व्याख्या कर रहे हैं तो व्याख्यान विधि और श्यामपट्ट सारांश में हम लिख देंगे तरंग दो प्रकार की होती हैं, अनुदैर्ध्य तरंग और अनुप्रस्थ तरंग। ये शिक्षण बिंदु कंप्लीट हुआ। यहाँ से अब दूसरा अगला शिक्षण बिंदु शुरू हो जाएगा। अब हम बात करेंगे अनुप्रस्थ तरंग की। अनुप्रस्थ तरंग किसे कहते हैं, बच्चे उत्तर नहीं दे सकते। ठीक, हम लिखेंगे प्रश्नोत्तर विधि, स्पष्टीकरण देंगे। जब किसी माध्यम में तरंग के संचरित होने पर माध्यम के कण तरंग के चलने की दिशा के लंबवत कंपन करते हैं। ठीक, अब यहाँ पर क्या है कि उत्पन्न करते हैं। अब इसमें थोड़ा रह गया है जो टॉपिक, ये देखिए यहाँ पे लिखा है अगले पेज पर। तो इस तरंग को अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं, जैसे विद्युत चुंबकीय तरंग। अब इसका श्यामपट्ट कार्य यहाँ पे है, ध्यानपूर्वक सुनते हैं लिखेंगे, ठीक है, छात्र क्रिया में और शिक्षण विधि में व्याख्यान विधि, और ये हम लिखेंगे श्यामपट्ट कार्य। जब माध्यम में तरंग के संचरित होने पर माध्यम के कण तरंग के चलने के लंबवत कंपन करते हैं तो अनुप्रस्थ तरंग होती है। ठीक, ये हमारा शिक्षण बिंदु यहाँ तक कंप्लीट होता है। अब इसके बाद अगला शिक्षण बिंदु डालेंगे, अनुदैर्ध्य तरंग। पहले अनुप्रस्थ तरंग की बात कर रहे थे, अब अनुदैर्ध्य तरंग की बात करेंगे। तो जब भी हम कोई नया शिक्षण बिंदु शुरू करेंगे तो पहले हम कुछ विकासात्मक प्रश्न पूछ लेंगे। अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण बताइए, बच्चे बता देंगे क्योंकि अभी हमने पहले बताया है विद्युत चुंबकीय तरंगें।
अनुदैर्ध्य तरंग किसे कहते हैं? बच्चे निरुत्तर हो जाएँगे, इसका आंसर नहीं दे सकते। और यहाँ पर प्रश्न पूछ रहे हैं तो प्रश्नोत्तर विधि हो जाएगी। और श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, जब किसी माध्यम के कण तरंग के चलने की दिशा के अनु, क्या लिखा ये? अनुदिश कंपन करते हैं तो इस तरंग को अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं। ठीक है, अब इसका स्पष्टीकरण देखिए। जब किसी माध्यम में तरंग के संचरित होने पर माध्यम के कण तरंग के चलने की दिशा के अनुदिश कंपन करते हैं तो इस तरंग को अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं। छात्र क्रिया में छात्र ध्यानपूर्वक सुनते हैं, शिक्षण विधि में व्याख्यान विधि लिख देंगे। ठीक है, ये भी हमारा पॉइंट कंप्लीट होता है। अब इसके आगे लास्ट में चल के बात करते हैं। अब आई बात लेखन एवं निरीक्षण कार्य की। लेसन प्लान कंप्लीट हो रहा है। छात्राध्यापक छात्रों से कहेगा कि श्यामपट्ट सारांश अपनी अपनी अभ्यास पुस्तिका में उतार लो और स्वयं कक्षा कक्ष में घूम घूम कर उसका निरीक्षण करेगा। मूल्यांकन प्रश्न, तरंग किसे कहते हैं? विद्युत चुंबकीय तरंग कौन सी तरंग का उदाहरण है? और लास्ट में आएँगे गृह कार्य पर, तरंग व उनके प्रकार का वर्णन कीजिए। ध्वनि तरंग कौन कौन सी तरंग का उदाहरण है? तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से लेसन प्लान कंप्लीट होता है। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you.